हेलो दोस्तों, यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, उपराष्ट्रपति के बारे में जितने भी क्वेश्चन हैं, फैक्ट है, उनके बारे में जानकारी है। तो चलिए वन लाइन फैक्ट है, इनके बारे में बात करेंगे। इससे पहले आप अगर हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर लें। संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि भारत का उपराष्ट्रपति एक ही तो अनुच्छेद सिक्सटी थ्री में, तिरसठ में कहा गया है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, भारत के संविधान में उपराष्ट्रपति से संबंधित प्रावधान किस देश के संविधान से ग्रहण किया गया है? तो यह अमेरिका, यूएसए से। राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? तो इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चार ऑब्जेक्टिव होते हैं, तो उपराष्ट्रपति होता है। अगला क्वेश्चन है, क्या उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य होता है? तो नहीं, उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है। क्या राज्यसभा में उपराष्ट्रपति को मतदान का अधिकार है? नहीं, राज्यसभा में उपराष्ट्रपति को मतदान का अधिकार नहीं है। तो दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में और फैक्ट में पूछे जाते हैं, तो इसीलिए जानकारी आप तक के साथ शेयर कर रहा हूँ। आप चैनल को सब्सक्राइब करें। क्या सभापति के रूप में उपराष्ट्रपति को निर्णायक मत देने का अधिकार प्राप्त है? तो हाँ, प्राप्त है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति का पद खाली होने पर कितने दिनों तक उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति की हैसियत से काम कर सकता है? तो छह माह। इस दौरान राष्ट्रपति का चुनाव करा लेना अनिवार्य है। अगला क्वेश्चन है, क्या राष्ट्रपति के पद में कार्य करते समय उपराष्ट्रपति को वेतन और अन्य सुविधाएँ राष्ट्रपति को मिलती हैं? तो इसका आंसर है हाँ दोस्तों। अगला है, उपराष्ट्रपति को पद ग्रहण करने के पहले किसकी उपस्थिति में शपथ लेना पड़ता है? तो राष्ट्रपति या उसके द्वारा नियुक्त किसी व्यक्ति के समक्ष। अगला क्वेश्चन है, उपराष्ट्रपति का कार्यकाल कितने सालों का होता है? तो पाँच वर्ष का। फैक्ट में इस तरह से क्वेश्चन बनते हैं ऑब्जेक्टिव में, तो कितने वर्ष साल का होता है कार्यकाल? पाँच वर्ष का। भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? तो डॉक्टर एस कृष्णन। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह के वीडियो देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं, प्लेलिस्ट ज़रूर देखें दोस्तों, और टेलीग्राम चैनल की लिंक भी शेयर की गई है, तो ExamPsc नाम से टेलीग्राम चैनल भी अब तक वहाँ से जुड़ें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।